अस्सलामुअलैकुम, good morning friends, welcome to my YouTube channel. और कैसे हैं आप सभी? इंशाअल्लाह आप सभी खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सभी को सेहतमंद रखे। आप सभी अपने अपने घरों में अपनी अपनी फैमिली के साथ खुश रहें, आबाद रहें और जो भी औलाद है अल्लाह ताला उन सभी को नेक औलाद से नवाजे। आमीन सुम्मा आमीन। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी से यही कहूँगी कि वीडियो को आप लोगों को फुल वॉच करना है, स्किप करके बिल्कुल भी नहीं देखना है। और जो मेरे चैनल पर नए हैं उनसे मैं यही कहूँगी कि आपको मेरे चैनल को Subscribe ज़रूर करना है। तो जी ये व्लॉग मेरा संडे वाले दिन का व्लॉग है और बस मंडे से स्कूल स्टार्ट हो चुके हैं, छुट्टियां अब ख़त्म हो गई हैं। <laughs> तो मेरे पास कमेंट आया था हमारे मिट्ठू को लेकर कि आप अपने मिट्ठू को नज़दीक से दिखाइए। तो ये देखिए नज़दीक से हमारा मिट्ठू नहा रहा है बड़ी मस्ती के साथ, ऐसे ठंड के मौसम में <laughs> उसको मस्ती सूझ रही है। और नहा कर ये देखिए कितनी जल्दी जल्दी दौड़ा दौड़ा जा रहा है ना, <laughs> बहुत अच्छा लगता है। और जब नहाता है ना तो ऐसे ही बस मस्ती के साथ नहाता है, बड़े झूम झूम कर नहाता है। और पास में ओडी टिंकल भी बैठे थे, उनके दोनों बच्चे भी निहार रहे थे कि किस तरीके से वो नहा रहा है, क्या कर रहा है। <laughs> और उनका जो पत्थर है ना जिसमें हम पानी भरते हैं, बस उसी पानी से नहा लिया। उसके बाद फिर पानी हम लोगों ने चेंज किया है, दूसरा पानी भरा है क्योंकि ओडी टुंकल उस पानी को पीते हैं। और अभी अभी बस मैं भी नहा कर आई हूँ। और नहाकर ये देखिए आने के बाद मैंने ये आज बनारसी सूट पहना है। ये सूट मेरा फेवरेट सूट है, अच्छा लगता है मुझे। और देखिए हमारी जो ड्रेस फेवरेट होती है तो मन करता है बार बार पहने उसे ना। और अभी मैं यहाँ पर इसकी मैचिंग की चूड़ियाँ पहन रही हूँ। और चूड़ियों का तो देखिए मुझे बचपन से ही शौक़ रहा है, मतलब जब मैं छोटी थी ना तो उस टाइम मम्मी जैसे कहीं मार्केट जाएँ या फिर मेले वगैरह में जाएँ तो मेरी डिमांड पहली यही रह रहा करती थी कि मम्मी मुझे तो चूड़ियाँ लेनी है। तो फटाफट से मम्मी चूड़ियाँ दिला देती थी। और हर ड्रेस की मैचिंग की चूड़ियाँ होनी चाहिए, अगर येलो कलर की ड्रेस है तो <laughs> येलो कलर की चूड़ियाँ होनी चाहिए, मतलब इतना शौक़ था। अब होता है ना कुछ कुछ लड़कियों को देखिए बचपन से शौक़ चूड़ियों का, किसी को कपड़ों का रहता है, तो सबके अलग अलग शौक़ रहते ही हैं। <laughs> तो बस ये शौक़ सबसे ही है मुझे। खैर अब तो फिर भी कम हो चुका है मतलब। और बस यहाँ पर बच्चे तैयारी कर रहे हैं, जैसे कि मंडे से अब उन्हें स्कूल जाना है तो उसकी तैयारी हो रही है। सारी बुक्स वगैरह उन्होंने जमा ली हैं, सेट कर ली हैं। और इधर मेरी भी तैयारी हो रही है स्कूल जाने की। <laughs> तो मैंने आज अपने सारे कपड़े जितने भी जो सूट हैं वो सारे धोकर डाले थे और वो सूख भी गए, क्योंकि माशाअल्लाह से हमारे यहाँ सुबह से ही धूप बहुत अच्छी है, बहुत तेज़ धूप है। तो उसके बाद मुझे आयरन करना था कपड़ों पर, तो ये मैं आयरन करके रख रही हूँ यहाँ पर जल्दी जल्दी से। थोड़े बहुत सूट ही लिए मैंने तो अभी।
और बाकी के सूटों पे फिर होते रहेंगे रोज़, जैसे स्कूल जा रहे हैं उस हिसाब से मैं करती रहूँगी कि किस दिन मुझे कौन सा सूट पहन कर जाना है। और अभी हमारा अली सबक याद कर रहा था, बाहर उसके पापा सबक याद करा रहे थे अली को, क्योंकि आज अली का जो सबक है वो कच्चा है, थोड़ा सा पक्का नहीं हुआ है, उसे अच्छे से याद नहीं हुआ है। तो अली फिर हाफिज़ साहब के जाने से मना कर रहा है कि नहीं मुझे नहीं जाना आज, हाफिज़ साहब मारेंगे डांटेंगे मुझे, मेरा जो सबक है वो पूरा याद नहीं है। तो उसके पापा ने उसे याद भी करवाया, लेकिन फिर भी उसमें कॉन्फिडेंस नहीं आ पा रहा कि नहीं मुझे याद नहीं है, मैं भूल जाऊंगा या अटक जाऊंगा। होता है ना कभी-कभी बच्चों को ऐसा, तो मेरी इंसल्ट होएगी, सब बच्चों के आगे मेरी पिटाई लगेगी। अब हमारे अली को देखिए, अभी इतना छोटा सा है ना, इतने छोटे से ही वो इंसल्ट से इतना डरता है, इतना घबराता है। मतलब अगर स्कूल में भी किसी दिन उसे अगर खड़ा रहना पड़े तो वहाँ से आने के बाद यहाँ पर ज़रूर होता है कि मम्मा आज मुझे खड़ा रहना पड़ा था, मेरी बहुत इंसल्ट हुई मेरे दोस्तों के आगे, मैं याद नहीं करके ले गया। तो ऐसा होता है कई बार। तो हम समझाते हैं कि नहीं बेटा ऐसी कोई बात नहीं है, कभी-कभी ऐसा हो जाता है, बच्चे नहीं कर पाते या लर्न नहीं हो पाता, लेकिन किया करो, समझाते रहते हैं उसे। तो अभी बड़ी मुश्किल से समझा बुझा के हाफिज़ साहब के पास भेजा है, नहीं तो बिल्कुल मना कर रहा था आज तो मेरी छुट्टी करा दो, नहीं मेरी इंसल्ट हो जाएगी, मैं नहीं सुना पाऊँगा। तो ये देखिए अभी से मतलब इतने बचपन से ही वो इंसल्ट से इतना डरता है, इतनी फील होती है उसे। तो अभी बस मैंने समझाया कि बेटा नहीं कपड़े चेंज करो, जल्दी से जाओ हाफिज़ साहब के पास पढ़ने, तब जाकर देखिए तैयार हुआ है, नहीं तो अभी रो रहा था खड़ा खड़ा, बहुत देर तक रोता रहा। अब बच्चे ऐसे ही होते हैं देखिए, <laughs> समझाना पड़ता है माँ बाप को प्यार से। तो आज दोपहर के खाने में मैंने दाल बाटी बनाई थी, काफ़ी टाइम बाद बनाई है आज दाल बाटी। और उसके बाद ये देखिए चूल्हे की सफाई की, चूल्हे को इधर लाकर रखा, क्योंकि सर्दियों में मेरे हस्बैंड को चूल्हे की खाने की बहुत ज़्यादा याद आती है, क्योंकि मेरी सास तो बनाया करती थी सर्दियों में चूल्हे पर खाना, अक्सर वो बनाया करती थी। तो आज मैं जो रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ वो मेरे सास की रेसिपी है। तो मैं आज बनाने जा रही हूँ हांडी मटन। तो जो मटन हांडी है ये बहुत ही अच्छा बनता है, मेरी सास के तरीके से ही मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो यहाँ पर मैंने आधा किलो मटन लिया है और चार पांच प्याज लिए हैं, तो चार पांच प्याज को मैंने कट कर दिया है। लहसुन ले लिया है, लहसुन की जो दो गांठ है, दो गांठ की कलियां निकाल ली थी मैंने उस हिसाब से। और तीन चार हरी मिर्ची लिए हैं, तीन चार लाल मिर्च लिए हैं और खड़ा धनिया लिया है मैंने। तो खड़ा धनिया वगैरह ये सब मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। और कुछ पाउडर मसाले लिए हैं, जैसे नमक है, लाल मिर्च पाउडर अगर आप डालना चाहो तो ले सकते हो, नहीं तो ज़रूरी नहीं है। मैंने खड़ा धनिया लिया है और धनिया पाउडर लिया है थोड़ा सा, और हल्दी पाउडर लिया है और थोड़ा सा जीरा पाउडर लिया है। और यहाँ पर कुछ खड़े गरम मसाले लिए हैं, जैसे तेज़ पत्ता है, लौंग है, जावित्री है, दालचीनी का टुकड़ा है, काली मिर्च है, छोटी इलायची, बड़ी इलायची। और उसके बाद मैंने यहाँ पर आधा कटोरी इसमें दही ऐड किया है। तो मेरी सास इसी तरीके से मटन हांडी बनाया करती थी, बहुत ही अच्छा लगता था और मेरे जो हस्बैंड है मज़े ले लेकर, चटकारे ले लेकर खाया करते थे। तो यहाँ पर मैं ऑयल डाल रही हूँ और ये मेरे पास जो ऑयल है ये रिफाइंड ऑयल है। तो ये ऑयल मैंने गरम कर रखा है और गरम गरम मैंने ये तीन टेबल स्पून भरकर इसमें ऐड कर दिया है। मेरी सास इसमें सरसों का ऑयल डाला करती थी। तो अभी भी देखिए गांव में जो हमारी दादी हैं, नानी हैं, वो गांव में अभी भी बनाती हैं तो वो सरसों के तेल में बनाती हैं, मतलब सरसों का तेल ही यूज़ करती हैं, बहुत अच्छा टेस्ट आता है सरसों के तेल में भी अगर हम इसे बनाते हैं तो। और हांडी का तो फिर मज़ा ही अलग है, मिट्टी की जो हांडी में खाना बनता है ना, आप लोगों को पता है कितना टेस्टी बनता है। मतलब वो धीमी धीमी आंच पर जो बनता है ना, बिल्कुल जो मिट्टी का सौंधापन है ना वो खाने के अंदर आ जाता है एकदम से। तो बस सब कुछ इसमें मैंने कंप्लीट कर लिया, मतलब अब मुझे मटन में कुछ भी ऐड नहीं करना है, सारे मसाले मैंने इसमें डाल दिए हैं और ज़्यादातर आप लोगों ने देखा मैंने इसमें खड़े मसाले ही ऐड किए हैं। तो जो खड़े मसालों का जो टेस्ट है ना वो एकदम निखर कर आता है, बहुत अच्छा लगता है। बस मैंने ये यहाँ पर चूल्हा जला दिया है और हांडी रख दी है, हांडी के अंदर मटन भी रख दिया है। बस ये धीमी धीमी आंच पर पकता रहेगा। तो पहले तो मैं इसकी भुनाई करूँगी, थोड़ी देर मैंने ऐसे ही छोड़ दिया था, इसके बाद इसकी भुनाई करेंगे। तो मेरी सास भी पहले भुनाई करती थी, कई लोग बाद में करते हैं भुनाई, लेकिन वो पहले भुनाई करती थी। भुनाई करने के बाद फिर पानी छोड़ देती थी उसमें और फिर पानी में धीरे धीरे वो गलता रहता था। तो आज हम लोगों की मीटिंग यहीं बाहर लग रही है। ये देखिए पलंग जो इधर रहता है तो पलंग को इधर खिसका लिया है हम लोगों ने, बच्चों ने नहा लिया है और सब लोग आराम से यहीं धूप में बैठे हुए हैं। कपड़े वगैरह जो धुलने थे वो भी धुल चुके हैं और बस अब हम लोग यहीं पर एंजॉय कर रहे हैं, यहीं बैठे हुए हैं। <laughs> और आज बच्चों को भी मज़ा आ रहा है कि मम्मी आप तो दादी की तरह चूल्हे पर खाना बना रही हो। रिदा को तो याद है खैर, लेकिन अली तो देखिए उस टाइम बहुत छोटा था, अली को याद नहीं है ज़्यादा कुछ। रिदा को तो फिर भी थोड़ा बहुत याद है कि दादी किस तरीके से चूल्हे पर खाना बनाया करती थी। तो यहाँ पर मटन की अभी भुनाई चल रही है, तो थोड़ी देर तक इसकी भुनाई होगी और भुनाई होने के बाद फिर मैं इसमें डाल दूँगी पानी बाद में। फिर देखिए भुनाई भी हो चुकी है, अब यहाँ पर डाल देते हैं पानी। तो तकरीबन डेढ़ गिलास मैंने हमारे मटन के गलने के हिसाब से इसमें पानी डाल दिया है। और वाह, मिट्टी की हांडी के तो फिर मज़े ही अलग होते हैं, क्या टेस्ट आता है। ऊपर से ये मिट्टी का जो सकोरा है वो मैंने ढक दिया है। और तब तक इधर बारी आ जाती है चाय की, तो चलिए चाय भी बना के तैयार कर लेते हैं, गर्मा गर्म चाय। इधर फिर नाश्ते का भी टाइम हो गया था, तो नाश्ते में तो देखिए मैंने कुछ नहीं बनाया क्योंकि <laughs> बस दिन भर चूल्हे में ही हो गया। मतलब चूल्हे पर जब हम खाना बनाते हैं तो बहुत सारा टाइम लगता है। तो चूल्हे को साफ़ किया, साफ़ करने के बाद फिर मैंने जो हांडी मटन है वो उस पर चढ़ाया और अब वो धीरे धीरे बनता रहेगा। और इधर मेरे जो दूसरे काम हैं वो चल ही रहे थे। चाय बनानी थी तो चाय बन रही है।
तो नाश्ता इस वजह से आज कुछ नहीं बना। तो बच्चे कह रहे हैं मम्मी टोस्ट ले आना चाय के साथ। चाय के साथ वो जो तिल वाले टोस्ट होते हैं ना, वो मेरे बच्चों को बहुत ज़्यादा पसंद है। मीठे भी होते हैं और काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, अच्छे भी लगते हैं खाने में। तो ये देखिए आज मैंने अपने जो न्यू वाले मग है ना, जो मैंने आप लोगों के साथ share किए थे, उनमें ही चाय मैंने सर्व की है। और अब मैं टोस्ट निकाल लेती हूँ तिल वाले, बच्चे वही खा लेंगे। इस बार दुआ करवाने के लिए मेरे पास जो सबसे ज़्यादा कमेंट्स आए हैं वो कमेंट्स हैं घर वालों के, जिन्होंने कहा है कि saina जी हमारे घर के लिए दुआ कीजिए, हमारा खुद का घर हो जाए, हम किराए के मकान में रहते हैं। तो जी देखिए, अपना घर तो अपना ही होता है, लेकिन वो बनता भी आसानी से नहीं है। उसमें हमें अपनी पूरी कमाई लगानी पड़ती है, कमाई के साथ साथ हमें अपना खून पसीना भी बहाना पड़ता है। जब हम खून पसीना बहाते हैं ना, तब जाकर देखिए हमारा अपना घर तैयार होता है, हमारा अपना घर बनता है। तो इस तरीके के जो कमेंट्स आए हैं उनमें से एक कमेंट मैं आप लोगों को पढ़कर सुनाती हूँ। कमेंट है सना खान जी का। सना खान जी नाम से आईडी है, इन्होंने कमेंट किया है, saina जी मेरा नाम शबनम कुरैशी है और मेरे शौहर का नाम तौकीर है। आप हमारे लिए दुआ कीजिएगा प्लीज़ कि हमारा अपना घर बन जाए। बहुत परेशान हूँ अपने घर वालों के बिहेवियर से। अपनों ने ही हमें परायों से भी ज़्यादा पराया कर दिया है। बिल्कुल अकेला महसूस होता है, रहते सबके साथ हैं पर साथ ही कोई नहीं है। प्लीज़ saina जी मेरे खुद का घर हो जाए, आप दुआ कीजिए। तो शबनम कुरैशी जी, अगर हमको जो सबसे ज़्यादा दर्द देता है ना, तो वो हमारा अपना ही होता है। परायों से तो हम लोग चुटकियों में निपट सकते हैं, लेकिन हमारा अपना हमें ऐसा दर्द देता है, ऐसा जख्म देता है कि वो जख्म हम किसी को दिखा भी नहीं सकते। वो लोग हमें अचानक ही ऐसे चौराहे पर लाकर खड़ा कर देते हैं कि कई बार तो सच में समझ में नहीं आता कि क्या करें, कहाँ जाएं, अपना दर्द हम किससे कहें, किसको बताएं। मैंने खुद ये दर्द सहा है, लेकिन मैं ऐसे लोगों से डरी नहीं, बल्कि उनका डटकर मैंने सामना किया है। और आप भी जो आपके सामने जैसी भी आप परेशानी बता रही हैं, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि आप इस परेशानी का डटकर सामना कीजिए। बुरा वक्त है, आता जाता रहता है, सबके साथ देखिए आता है बुरा वक्त और फिर चला जाता है, और कल फिर अच्छा वक्त भी आता है, तो आपका भी देखिए अच्छा वक्त आएगा इंशाअल्लाह जल्दी। और मैं आपके लिए दुआ करूँगी कि आपका खुद का घर हो जाए जल्दी से जल्दी, और आप साथ खैरियत के साथ अपने नए घर में शिफ्ट हो जाओ।
अब मैं ले लेती हूँ कुछ व्यूअर्स के नाम जिन्होंने दुआएं कराई हैं और एक बहुत ही लंबी लिस्ट मेरे पास है नामों की। मारूक मीर, मन्नू मेहनाज, शाइस्ता, मुसावुल्ला यूशा, कौसर शेख, सफ़िया मुजाहिद, रूप गुलाटी, मोम फ्रेम केपी, जमशीदा, सुल्ताना सुमेरा, गुरप्रीत कौर, अमान हाशमी, शाह अब्दुल्ला, हुसना बानो, गुलबशाह मलिक, उमेराज किचन, आदिल हुसैन, मोहम्मद इमरान, मोहसिन, गुलफाम खान, अलवीरा खान, शिव किड्स चैनल, फातिमा तबस्सुम, शबनम कुरैशी, सफदर सुल्ताना, आफरीन बेगम, यूनिक एनिमेशन, सान बोस, तबस्सुम अंसारी, शबाना S collections, Sanjeeda fashion with Shabreen, Tarannum Farman, Sahana Ashraf, Fatima Syeda, Aksha Tahir, Reshma Jamal, Ruby, Shaheen Khan, Chandni Ansari, Shamim Begum, Shamim Khan, Rupesh, Zinda Pak blogs, Shah Shah, Shaba Khan, Sana Afreen, Alisha ji हैं, नीलम, आयशा, श्रुति शाहू, साहिला मलिक, मोहम्मद शहाबुद्दीन। तो जी आप सभी लोगों के लिए मैं अल्लाह ताला से अपनी हर नमाज़ में दुआ करूँगी कि आप लोगों की जो भी परेशानियाँ हैं अल्लाह ताला उन सब परेशानियों को दूर करे। अल्लाह ताला जी सबको अपने हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे और सबकी जो भी जायज़ तमन्नाएँ हैं उन तमन्नाओं को पूरा करे। तो बस अभी अभी मगरिब की नमाज़ अदा की। नमाज़ अदा करने के बाद मैं वापस बाहर आ गई थी। आटा मैंने पहले ही लगा लिया था और अब बना रही हूँ मैं गर्मा गर्म रोटियाँ, क्योंकि जब मटन हांडी बन रहा है वो भी चूल्हे पर, तो फिर रोटियाँ भी चूल्हे पर ही बनेगी। चूल्हे की रोटियों का तो फिर मज़ा ही अलग होता है। तो वैसे ये जो हम मटन है वो पतीली में भी बना सकते हैं चूल्हे पर रखकर, लेकिन देखिए जो हांडी होती है, हांडी का तो मज़ा ही फिर अलग होता है। बहुत ही अच्छा सा एक सौंधापन सा आता है जब हम मटन हांडी बनाते हैं। तो आज की मेरी रेसिपी आप लोगों को कैसी लगी आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा, और एक बार आप ज़रूर बनाइएगा मटन हांडी, आपको खाकर मज़ा आ जाएगा। तो बस अब हम लोग खाना खाएंगे। और आज का मेरा ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा आप लोग कमेंट्स करके ज़रूर बताइएगा। बस इसी के साथ आज के इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। आप सभी अपना और अपनी पूरी फैमिली का बहुत बहुत ख्याल रखिए, हम सभी को दुआओं में याद रखिए। आप लोगों से मिलती हूँ फिर से मेरे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।